हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी लोगों का SUMIT RANA B.Sc CLASSES में स्वागत है। बेटा आज के इस लेक्चर में बात करने वाले हैं Catalytic Properties. क्योंकि हम डील कर रहे हैं फर्स्ट टेंशन सीरीज और उसी की जनरल प्रॉपर्टी चल रही है, उसी में एक जनरल प्रॉपर्टीज आपकी है Catalytic Properties. आइए देखते हैं क्या है। तो सभी लोग जानते हैं कि कैटालिस्ट क्या होते हैं। कैटालिस्ट के बारे में आपने डेफिनेशन पढ़ी होगी। कैटालिस्ट की सिंपल डेफिनेशन ये होती है कि ऐसे केमिकल सबस्टेंस जो रिएक्शन की रेट को स्लो या फास्ट, यानी फास्ट या स्लो कर देते हैं, उनको हम लोग कैटालिस्ट कहते हैं। तो यहाँ पर हमें ये पढ़ना, मैं पूरा कैटालिस्ट का यहाँ पर, अ, डेफिनेशन, उसका, अ, क्लासिफिकेशन नहीं पढ़ना। हमको यहाँ पर पढ़ना कि जो डी ब्लॉक के एलिमेंट्स हैं वो किस तरीके से एज ए कैटालिस्ट यूज होते हैं। क्लियर? तो आपको बताना चाहेंगे कि डी ब्लॉक के जो मेटल्स होते हैं ये एलिमेंटल फॉर्म में, एलिमेंटल फॉर्म में और कंपाउंड की फॉर्म में, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। डी ब्लॉक के जो भी आपके, अ, मेटल्स हैं वो एलिमेंटल फॉर्म में और कंपाउंड की फॉर्म में, इन दोनों रूपों में ये क्या करते हैं, एज ए कैटालिस्ट यूज किए जाते हैं। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है कि डी ब्लॉक के जो एलिमेंट्स हैं, डी ब्लॉक के जो एलिमेंट्स हैं ये, ये एज ए कैटालिस्ट यूज किए जाते हैं। तो लिखा है कि many of D block elements and their compounds act as a catalyst in a various reaction. अलग अलग प्रकार की विभिन्न प्रकार की अभिक्रियाओं में जो डी ब्लॉक के एलिमेंट्स और इनके जो कंपाउंड्स होते हैं वो कैटालिस्ट के रूप में प्रयोग किए जाते हैं। कुछ यहाँ पर रिएक्शन समझाई गई, कुछ कॉमन एग्जाम्पल्स हैं जिनके माध्यम से आप समझेंगे कि कैसे डी ब्लॉक के जो एलिमेंट्स हैं एलिमेंटल फॉर्म में और कंपाउंड की फॉर्म में एज ए कैटालिस्ट प्रयोग होते हैं। जैसे आपके सामने पहला यहाँ पर एग्जाम्पल है, जो प्लेटिनम जो आपकी मेटल है ये जो होती है एज ए कैटालिस्ट प्रयोग होती है, यानी इसको एज ए उत्प्रेरक प्रयोग किया जाता है। कहाँ? मैन्युफैक्चर ऑफ द एस्ट्रेसोफोर। जब आप एस्ट्रेसोफोर का निर्माण करते हैं तो उसके निर्माण में इसको एज ए कैटालिस्ट प्रयोग किया जाता है। दूसरा एग्जाम्पल है एफ ई लोहा। यहाँ पर जो लोहा है ये भी एज ए कैटालिस्ट प्रयोग किया जाता है manufacture of the ammonia by Haber process. आपने अमोनिया की हैबर विधि पढ़ी होगी, N two plus three H two forward reverse plus two N S three plus energy, और यहाँ पर एफ ई प्लस मॉलिब्डेनम ऐसे लिखा देखा होगा। तो यहाँ पर जो एफ ई है ये अमोनिया की हैबर विधि कहलाती है। इसमें जो आयरन है वो आपको एज ए कैटालिस्ट प्रयोग होता है और साथ ही साथ इस अभिक्रिया में एक एलिमेंट जो होता है मॉलिब्डेनम यूज किया जाता है। यहाँ पर मॉलिब्डेनम उत्प्रेरक नहीं होता, कैटालिस्ट नहीं होता है, वो एज ए प्रमोटर यूज किया जाता है। प्रमोटर का अर्थ होता है वर्धक, अर्थात प्रमोटर उन सबस्टेंस को कहते हैं जो कैटालिस्ट की, अ, कैटालिस्ट को पावर देते हैं, कैटालिस्ट की एक्टिविटी को क्या कर देते हैं, बढ़ा देते हैं। जो उसकी, जो, अ, कैटालिस्ट की पावर को बढ़ा देते हैं उनको हम लोग क्या कहते हैं, प्रमोटर कहते हैं। तो ये क्या करते हैं, कैटालिस्ट की एक्टिविटी को बढ़ा देते हैं। तो ओवरऑल हैबर प्रोसेस में यहाँ पर जो एफ ई होती है वो एज ए कैटालिस्ट प्रयोग की जाती है। इसके बाद निकिल का जो प्रयोग किया गया है तो use as a catalyst in the hydrogenation of the oil. आपने देखा होगा कि ऑयल से जो वनस्पति ऑयल होती है, इस वनस्पति ऑयल से आप क्या करते हैं, घी का निर्माण करते हैं। तो वहाँ पर आपने क्या हो, देखा होगा कि हाइड्रोजन के साथ इसको रिएक्ट कराते हैं in presence of the nickel. ये रिएक्शन जो है वो हाइड्रोजनीकरण अभिक्रिया कहलाती है, हाइड्रोजनेशन रिएक्शंस कहलाती है। इसमें निकिल जो होता है वो एज ए कैटालिस्ट प्रयोग किया जाता है। अगला है वैनेडियम पेंटाऑक्साइड। अब देखिए यहाँ पर वैनेडियम जो है वो एलिमेंटल फॉर्म में नहीं है, यहाँ पर वैनेडियम एक आपका कंपाउंड की फॉर्म में, तो वैनेडियम पेंटाऑक्साइड जो होता है इसका यूज होता है एज ए कैटालिस्ट। कैसे होता है, जब ये सल्फर डाइऑक्साइड से सल्फर ट्राइऑक्साइड, सल्फर डाइऑक्साइड से जब सल्फर ट्राइऑक्साइड का ऑक्सीडेशन होता है तो यहाँ पर vanadium pentoxide as a catalyst प्रयोग किया जाता है। ये जो वैनेडियम पेंटाऑक्साइड है इसमें सल्फर डाइऑक्साइड सल्फर ट्राइऑक्साइड बदलता है। ये किसकी मैन्युफैक्चरिंग होती है इसमें, इसमें H two S O four sorry H two S O four की मैन्युफैक्चरिंग होती है, एच टू एस ओ फोर का निर्माण होता है इन द कॉन्टैक्ट प्रोसेस. आपने पढ़े होंगे एच टू एस ओ फोर का कॉन्टैक्ट मेथड, तो यहाँ पर कॉन्टैक्ट प्रोसेस में क्या होता है, एच टू एस ओ फोर की मैन्युफैक्चरिंग होती है और इसमें vanadium pentoxide as a catalyst प्रयोग किया जाता है। इसके बाद अगला एग्जाम्पल है मैग्नीज डाइऑक्साइड। यहाँ पर मैग्नीज डाइऑक्साइड को भी कैटालिस्ट के रूप में प्रयोग किया जाता है। Decomposition of potassium chlorate for the preparation of the oxygen. जब ऑक्सीजन को हम प्रिपेयर करते हैं तो पोटेशियम क्लोरेट को क्या कर देते हैं, हीट करते हैं, पोटेशियम क्लोराइड का डिकम्पोजिशन होता है और क्या मिलती है हमको, ऑक्सीजन। तो ध्यान रखना ऑक्सीजन की प्रिपरेशन में यहाँ पर मैग्नीज डाइऑक्साइड क्या होता है, कैटालिस्ट की तरह प्रयोग किया जाता है। क्लियर। इसमें पोटेशियम क्लोरेट का क्या होता है बेटा, यहाँ पर डिकम्पोजिशन होता है और डिकम्पोजिशन के बाद हमको ऑक्सीजन मिलती है। नेक्स्ट आपके सामने ये तो हमारे डी ब्लॉक के डी ब्लॉक के जो एलिमेंट्स हैं और डी ब्लॉक एलिमेंटल फॉर्म में, कंपाउंड की फॉर्म में कैसे कैटालिस्ट का प्रयोग किया जाता है वो चीज़ें यहाँ पर बताई गई हैं कि एलिमेंटल फॉर्म और कंपाउंड की फॉर्म में ये कैटालिस्ट की तरह प्रयोग किया जाता है। अब बात आती है कि ऐसी क्या खूबी है डी ब्लॉक एलिमेंट्स के अंदर जो ये कैटालिस्ट की तरह प्रयोग किए जाते हैं। तो लिखा है कि जो ट्रांजिशन मेटल्स और इनके जो कंपाउंड्स हैं, ट्रांजिशन एलिमेंट्स यानी एलिमेंटल फॉर्म में और कंपाउंड की फॉर्म में chemical sorry catalytic activity show करते हैं। तो कैटालिटिक एक्टिविटी फॉलोइंग फैक्टर्स पर डिपेंड करती है। तो ध्यान रखना डी ब्लॉक के अंदर जो केमिकल एक्टिविटी होती है, इस जो कैटालिटिक एक्टिविटी होती है, ये कैटालिटिक एक्टिविटी जो है ये फॉलोइंग फैक्टर्स पर डिपेंड करती है। इन फैक्टर्स की वजह से डी ब्लॉक के एलिमेंट्स जो होते हैं वो एज ए कैटालिस्ट प्रयोग किए जाते हैं। पहला है presence of vacant d orbital, इनके अंदर वैकेंट डी ऑर्बिटल होती है, लार्ज सरफेस एरिया होता है, वेरिएबल ऑक्सीडेशन स्टेट होती है और ability of to form complexes. ध्यान रखना ये चार ऐसी क्वालिटी हैं जिनकी वजह से डी ब्लॉक के एलिमेंट्स कैटालिटिक एक्टिविटी शो करते हैं, एज ए कैटालिस्ट प्रयोग किए जाते हैं। Vacant d orbital, large surface area, variable oxidation state. आप जानते हैं डी ब्लॉक के एलिमेंट्स के अंदर ये एबिलिटी होती है, एक से ज्यादा ऑक्सीडेशन स्टेट शो करते हैं और इनके अंदर चौथी एबिलिटी है कि कॉम्प्लेक्स कंपाउंड भी बनाते हैं। क्लियर।
अब यहाँ पर हम इन सबको एक एक करके पढ़ेंगे। यहाँ पर मैंने सबसे पहले जो स्टार्ट किया है अनस्टेबल इंटरमीडिएट कंपाउंड, ये सभी लोगों को समझना है। ये तो आपने सीख लिया कि ये चार ऐसे फैक्टर्स हैं जिनकी वजह से डी ब्लॉक के एलिमेंट्स एज ए कैटालिस्ट प्रयोग होते हैं। यहाँ पर ये जो आपके सामने पेज आ रहा है इसको थोड़ा सा समझते हैं ये है क्या। ऊपर हेडिंग पढ़िए अनस्टेबल इंटरमीडिएट कंपाउंड, इसको समझना है कि अनस्टेबल इंटरमीडिएट कंपाउंड क्या होता है। आपको बताना चाहेंगे कि जब हम कोई रिएक्शन को स्टार्ट करते हैं तो हम लोग क्या लेते हैं, रिएक्टेंट लेते हैं, और रिएक्टेंट के बाद क्या होता है, रिएक्शन स्टार्ट करते हैं और हमारा प्रोडक्ट बन जाता है। क्लियर, रिएक्टेंट से रिएक्टेंट लेते हैं, क्लियर, और इसके साथ कोई और सबस्टेंस इंक्लूड करते हैं, मिलाते हैं, उसके बाद हमारा प्रोडक्ट बन जाता है। आपको बताना चाहेंगे कि रिएक्टेंट और प्रोडक्ट के बीच की एक इंटरमीडिएट फॉर्म होती है, बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत बहुत ज्यादा। क्लियर, ये हमारी एक इंटरमीडिएट फॉर्म होती है जिसको मध्यवर्ती, इसको हिंदी में बोलते हैं, इंटरमीडिएट की हिंदी जो है मध्यवर्ती अभिक्रिया कहलाएगी या मध्यवर्ती यौगिक बोलते हैं। फिलहाल में भी इतना समझिए कि रिएक्टेंट, अभिकारक और प्रोडक्ट के बीच की जो फॉर्म होती है वो इंटरमीडिएट फॉर्म होती है। ये कोई प्रोडक्ट नहीं होता है, लेकिन ये बीच का फॉर्म होता है। ये एक तरह की हाईली अनस्टेबल फॉर्म होती है। हाईली अनस्टेबल का अर्थ है कि यही इंटरमीडिएट जब आपका टूट टूटता है, डिकम्पोज होता है, तब जाके आपका प्रोडक्ट यहाँ से रिलीज होगा। तो ध्यान रखना कि रिएक्टेंट और प्रोडक्ट के बीच का जो फॉर्म होता है वो इंटरमीडिएट फॉर्म होता है, और इंटरमीडिएट फॉर्म के बाद क्या होता है, प्रोडक्ट बनता है। यहाँ तक क्लियर हुआ। अब देखो यहाँ पर समझाया गया है कि रिएक्टेंट क्या करेगा, रिएक्टेंट कैटालिस्ट के साथ रिएक्ट करेगा। आपको पहले भी बता चुके हैं कि कैटालिस्ट वो केमिकल सबस्टेंस होते हैं जो रिएक्शन को कंप्लीट कराते हैं, रिएक्शन को कंप्लीट कराता है, रिएक्शन में पार्टिसिपेट नहीं करते हैं, यानी ये अपने को चेंज नहीं करते। भाई आपने कैटालिस्ट की डेफिनेशन पढ़ी होगी कि कैटालिस्ट क्या करते हैं, रिएक्शन को बहुत इजी कर देते हैं। कैटालिस्ट क्या करते हैं बेटा, अभिक्रिया को बहुत आसान कर देते हैं, लेकिन स्वयं अभिक्रिया में भाग नहीं लेते हैं कि पता चला कि इन्होंने रिएक्शन में पार्टिसिपेट किया और पार्टिसिपेट करने के बाद ये प्रोडक्ट के साथ क्या हो गए, शामिल हो गए। ऐसा बेटा ये जो कैटालिस्ट होते हैं ऐसा नहीं करते हैं। तो ध्यान रखना, कैटालिस्ट की अगर कोई आपसे डेफिनेशन पूछे तो आप वहां पर डेफिनेशन इसको क्या बताएंगे कि कैटालिस्ट वे केमिकल सबस्टेंस होते हैं जो रिएक्शन को क्या करते हैं, जो रिएक्शन को ईजिली कंप्लीट करा देते हैं। अब यहां पर कैटेगरी आपने कैटालिस्ट की पढ़ी होगी कि अगर मान लो कैटालिस्ट आपका पॉजिटिव है, कैटालिस्ट क्या है, पॉजिटिव, तो वो रिएक्शन की रेट को बढ़ा देगा, अगर निगेटिव होगा तो रिएक्शन की रेट को घटा देगा। तो हालांकि मैंने यहाँ पर कैटालिस्ट की डेफिनेशन नहीं दी है, लेकिन कैटालिस्ट को मालूम होना चाहिए कैटालिस्ट ऐसे केमिकल सबस्टेंस होते हैं जो क्या करते हैं, किसी किसी रासायनिक अभिक्रिया में पार्टिसिपेट करते तो हैं, लेकिन अपने अपनी अमाउंट में कोई परिवर्तन नहीं करने देते। पता चला कि आपने कैटालिस्ट की यहाँ पर हंड्रेड ग्राम अमाउंट ली, क्लियर, तो ये क्या करेंगे लास्ट में जब ये रिएक्शन को कंप्लीट कराने के बाद ये अलग से जब ये रिप्रोड्यूस होंगे तो ये हंड्रेड ग्राम ही मिलना चाहिए। ये कैटालिस्ट की खूबसूरती होती है।
कैटालिस्ट की खूबसूरती ये होती है कि रिएक्शन को कंप्लीट तो करा देगा, लेकिन स्वयं अपने आप कभी ऐसा नहीं होगा कि अपने आप में परिवर्तन आ जाए, ये कैटालिस्ट में नहीं होता है। तो लिखा है कि यहां पर अगर ये आपने देख रहे हैं कि ये रिएक्टेंट है और ये कैटालिस्ट, अगर ये दोनों आपस में कंबाइन हो जाएंगे तो कंबाइन होने पर क्या होगा, एक अनस्टेबल इंटर, इंटरमीडिएट कंपाउंड बनेगा। अनस्टेबल इंटरमीडिएट कंपाउंड आपका हाईली अनस्टेबल होता है, ये कोई प्रोडक्ट नहीं होता है। फिर क्या होगा बेटा, ये डिकम्पोज होगा, ये डिकम्पोज होगा और डिकम्पोज माने टूटेगा, और टूटने के बाद क्या देता है बेटा, फाइनल प्रोडक्ट देता है, और कैटालिस्ट यहाँ से क्या हो जाता है बेटा, रिप्रोड्यूस हो जाता है, अर्थात अलग हो जाता है। कहानी समझ आ रही ना? चलिए, तो हमारे एक समझ में आ गई कि रिएक्टेंट और कैटालिस्ट, कैटालिस्ट से एक इंटरमीडिएट बनेगा और वो डिकम्पोज होकर हमें प्रोडक्ट देता है और कैटालिस्ट अलग हो जाता है। एक तो ये चीज समझ में आई। दूसरी यहाँ पर एक चीज आपको समझनी है कि जब कैटालिस्ट रिएक्टेंट के साथ जुड़ता है और रिएक्शन स्टार्ट होने लगती है तो जो इंटरमीडिएट फॉर्म बनता है, ये इंटरमीडिएट की जो एक्टिवेशन एनर्जी होती है बेटा, ये लो हो जाती है। अब आप कहोगे सर ये एक्टिवेशन एनर्जी क्या है, इसको हिंदी में कहते हैं सक्रियण ऊर्जा। ये एक्टिवेशन एनर्जी क्या हो जाती है, लो हो जाती है। कब? जब हम कोई कैटालिस्ट का प्रयोग करते हैं। अभी हम लोग आगे ग्राफ में देखेंगे। अब आप कहोगे सर ये एक्टिवेशन एनर्जी क्या है, तो आपको बताना चाहेंगे कि एक्टिवेशन क्या है, एनर्जी बैरियर को पार करके प्रोडक्ट बनाने के लिए रिएक्टेंट्स को एक फिक्स अमाउंट ऑफ एनर्जी की रिक्वायरमेंट होती है, और इसी एनर्जी को बेटा क्या कहते हैं, एक्टिवेशन एनर्जी, जिसको हिंदी में सक्रियण ऊर्जा कहते हैं। इसको कैसे समझा जाए, इसको ऐसे समझा जाए कि ये कोई पोल है, ये कोई पोल है और इधर बहुत सारे लोग खड़े हैं और इनसे कहा गया कि ये इनको पत्थर दे दिए गए, स्टोन दे दिए गए और कहा गया कि इस पोल से पत्थर को ऊपर से गुजारना है। तो कुछ ऐसे लोग होंगे कि जो पत्थर को फेंकेंगे वो पोल से टकरा के वापस आ जाएगा, या हो सकता है कि इस पोल की ऊंचाई को पार ना कर पाए। लेकिन कुछ ऐसे खिलाड़ी होंगे जो क्या करेंगे, इस पत्थर को इतनी तेजी से फेंकेंगे कि इस पोल को क्या करेगा, पार करके ये कहीं दूसरी तरफ गिरेगा जाके। क्लियर? तो यहां पर जो खिलाड़ी जो खिलाड़ी इस पोल को पार करा देते हैं, पत्थर को पार करा देते हैं, तो क्या हो रहा है, ये पत्थर को पार कराने पर क्या करते हैं, ये तो आपकी हाइट है पोल की, तो ये इतनी एनर्जी देते हैं उस पत्थर को कि वो पत्थर इस पोल से टकराए बिना ये उस पोल को ऊपर से क्या करता है, गुजर जाता है पत्थर। तो क्या हो रहा है यहां पर कि कुछ खिलाड़ी ऐसे हैं जिन्होंने ट्राई तो किया लेकिन इस पोल को क्रॉस नहीं कर पाए, इस पोल से ऊपर पत्थर को निकाल नहीं पाए। लेकिन कुछ ऐसे हैं जो पार कर जाते हैं। आ, क्यों? क्योंकि उन्होंने इतनी एनर्जी दे रखी, इतनी एनर्जी दी जिसकी वजह से क्या हुआ, पत्थर इस पोल को पार कर गया। सेम ऐसा यहाँ पर होता है कि जब हम कोई रिएक्शन कराते हैं तो ये जो मैंने लाइन खींची है, ये जो एनर्जी होती है ये कहलाती एनर्जी ऑफ रिएक्टेंट, ये उसकी खुद की एनर्जी होती है। क्लियर?
अब होता क्या है, मान लो रिएक्शन स्टार्ट हो गई है, तो किसी भी रिएक्शन को कंप्लीट कराने के लिए रिएक्टेंट के पास ये तो खुद की उसकी एनर्जी, एनर्जी ऑफ रिएक्टेंट, लेकिन होता क्या है कि एक बैरियर होता है। बैरियर का अर्थ है ये जो डॉटेड लाइन है ये बैरियर मान के चल रहे हैं, तो इस बैरियर को पार कराना ही होगा। अगर रिएक्टेंट इस बैरियर को पार कर जाते हैं तो आपका प्रोडक्ट बन जाएगा, अगर इस बैरियर को पार नहीं कर पाते हैं तो प्रोडक्ट नहीं बनेगा। ये दिमाग में बैठा लो। तो ध्यान रखना, ये जो मैंने कलर यहाँ पे चेंज कर रहे हैं, ये जो मैंने ये हाइट आप देख रहे हैं बेटा, ये कहलाता है एनर्जी बैरियर। इसी एनर्जी बैरियर को कहते हैं बेटा एक्टिवेशन एनर्जी। ये तो खुद की रिएक्टेंट की एनर्जी है, लेकिन रिएक्टेंट क्या कर रहा है, इस बैरियर को पार करने के लिए उसको एक एनर्जी की आवश्यकता होती है, जिसको क्या कहते हैं, एक्टिवेशन एनर्जी। अगर ये एनर्जी उसके पास है तो यही रिएक्टेंट आसानी से प्रोडक्ट में कन्वर्ट हो जाएगा। एक बात आपके समझ में आ गई। दूसरी चीज आपको बताना चाहेंगे कि रिएक्टेंट और प्रोडक्ट के बीच में ये वाली जो ऊंचाई आपको दिख रही है, ये कहलाता है एक्टिवेटेड कॉम्प्लेक्सेस। एक्टिवेटेड कॉम्प्लेक्सेस का अर्थ है कि एक तरह की ये इंटरमीडिएट फॉर्म बन जाती है, इंटरमीडिएट फॉर्म बन जाती है, और यही इंटरमीडिएट फॉर्म डिकम्पोज होकर क्या देती है, प्रोडक्ट देती है। तो बेटा एक चीज हमेशा ध्यान रखना, क्या याद रखना कि कैटालिस्ट की प्रेजेंस में जब कैटालिस्ट होगा, जब कैटालिस्ट होगा तो कैटालिस्ट क्या करेगा, ये जो एनर्जी बैरियर था इस एनर्जी बैरियर को क्या कर देता, कम कर देता है, जिससे क्या होता है इस इंटरमीडिएट कंपाउंड की जो एक्टिवेशन एनर्जी है वो आपकी क्या हो जाती है, लो। इसको कैसे समझा जाए, इस ग्राफ पर आइए। यहां पर मैंने दो ग्राफ बनाए हैं। पहले ग्राफ पर समझिए, ये आपका रिएक्टेंट है, इस रिएक्टेंट की ये एक्टिव, ये आपकी उसकी खुद की एनर्जी है, क्लियर, ये रिएक्टेंट की खुद की एनर्जी है, क्लियर, ये खुद की इसकी एनर्जी है। अब रिएक्टेंट क्या करना चाह रहा है, रिएक्टेंट प्रोडक्ट में कन्वर्ट होना चाह रहा है, तो इसको क्या करना होगा, इसको ये बैरियर पार करना होगा। ये जो बैरियर पार करने के लिए जो एनर्जी की आवश्यकता होती है, इसी एनर्जी को कहते हैं एक्टिवेशन एनर्जी, क्लियर। यहां पर हम आपको बताना चाहेंगे, यहां पर बताना चाहेंगे कि रिएक्टेंट और प्रोडक्ट के बीच में यहां पर जो फॉर्म बनेगी, यहां पर जो ये जो प्राप्त होगा, ये कहलाती इंटरमीडिएट फॉर्म, पहली चीज। दूसरी चीज आपको बताना चाहेंगे कि अगर इस वाले पहली वाली पिक्चर में अगर कैटालिस्ट नहीं है, कैटालिस्ट कैसा है, अब्सेंट है, कैटालिस्ट अब्सेंस है, तो ध्यान रखना ये एनर्जी बैरियर बहुत ज्यादा होगा। कहेंगे कि कैटालिस्ट की अब्सेंस में ये एनर्जी बैरियर बहुत ज्यादा होगा, या कहेंगे यहां पर एक्टिवेशन एनर्जी बहुत ज्यादा होगी, पहली चीज। दूसरी चीज यहां पर क्या समझना है, दूसरी चीज ये समझना है कि अगर एक्टिवेशन एनर्जी बहुत ज्यादा है, एक्टिवेशन एनर्जी बहुत ज्यादा है, क्लियर, तो ऐसी कंडीशन में रिएक्शन की स्पीड कम हो जाएगी। दोबारा फिर मैं बोल रहा हूं, कि इस रिएक्टेंट को प्रोडक्ट में कन्वर्ट करने के लिए ये बैरियर पार करना होगा। इस ये बैरियर पार जो करना होगा, क्लियर, इस बैरियर को कहते हैं एक्टिवेशन एनर्जी। अगर कैटालिस्ट नहीं है, कैटालिस्ट नहीं है तो यहां पर एनर्जी सबसे ज्यादा देनी होगी किसको, आपको रिएक्टेंट को, और ये रिएक्टेंट उस एनर्जी को पार करके प्रोडक्ट में कन्वर्ट हो जाएगा। तो हम कहेंगे कि यहां पर जो इंटरमीडिएट यहां पर जो बनेगा, इंटरमीडिएट बनेगा, यहां तक रिएक्शन को कंप्लीट कराने के लिए या यहां तक रिएक्टेंट को यानी कहने का अर्थ है कि रिएक्टेंट को इंटरमीडिएट तक पहुंचाने में, बात को समझिए, रिएक्टेंट को इंटरमीडिएट तक पहुंचाने में आपको सबसे ज्यादा एनर्जी देनी होगी, या दूसरी भाषा में कहेंगे कि यहां पर एक्टिवेशन एनर्जी सबसे ज्यादा होगी। समझ में आ रहा है ना? रिएक्टेंट को इंटरमीडिएट फॉर्म तक पहुंचाने में सबसे ज्यादा एनर्जी देनी होगी, हम कहेंगे हाई एक्टिवेशन एनर्जी। क्लियर? तो ऐसी कंडीशन में रिएक्शन की स्पीड क्या हो जाएगी बेटा, स्लो हो जाएगी। ये कहानी क्लियर हो गई। लेकिन अगर हम दूसरे पिक्चर पर गौर करें और हम ये कहें कि नहीं, हम कैटालिस्ट इसमें मिलाएंगे, तो कैटालिस्ट क्या करता है, कैटालिस्ट रिएक्शन को इजी कर देता है। तो जैसे ही कैटालिस्ट आया, अभी आप देख रहे हैं एनर्जी बैरियर इतना है, लेकिन जैसे ही आपने कैटालिस्ट मिलाया तो ये एनर्जी बैरियर देखिए कितना स्मॉल हो गया, एनर्जी बैरियर कितना स्मॉल हो गया। तो जैसे ही आपने कैटालिस्ट मिला देंगे, जैसे ही कैटालिस्ट मिला देंगे, ये एनर्जी बैरियर बेटा क्या हो जाएगा, स्मॉल एनर्जी बैरियर हो जाएगा। स्मॉल एनर्जी बैरियर का अर्थ है बेटा कि रिएक्टेंट को बहुत कम एनर्जी, ये तो रिएक्टेंट की एनर्जी है, ये रिएक्टेंट की एनर्जी है, और बहुत कम एनर्जी देकर ही रिएक्टेंट आपका प्रोडक्ट में कन्वर्ट हो जाएगा। या दूसरी भाषा में कहेंगे कि इस रिएक्टेंट को इंटरमीडिएट तक पहुंचने में, यानी कहने का अर्थ है कि इंटरमीडिएट की स्टेज तक जाने में आपको बहुत कम एनर्जी देनी होगी, कम एनर्जी देनी होगी। हम कहेंगे यहां पर लो एक्टिवेशन एनर्जी होगी। क्यों? क्योंकि कैटालिस्ट की प्रेजेंस में बेटा ये रूट आपका कैसा हो गया, छोटा हो गया। आप हाइट नहीं देख रहे, पहले केस में हाइट ज्यादा है, दूसरे के केस में हाइट कम है, क्योंकि आपका कैटालिस्ट आ गया। तो कैटालिस्ट क्या करता है बेटा, इस एक्टिवेशन एनर्जी को कम कर देता है और ये रिएक्टेंट तेजी से इंटरमीडिएट बना लेता है। अर्थात यहां पर इंटरमीडिएट बनने के लिए बहुत कम एनर्जी की आवश्यकता होती है सेकेंड फिगर में, और बहुत इजीली ये इंटरमीडिएट प्रोडक्ट में कन्वर्ट हो जाता। तो लिखा है कि लो एक्टिवेशन एनर्जी और यहां पर एक्टिवेशन एनर्जी कम होगी और रिएक्शन की स्पीड क्या होगी, बहुत ज्यादा होगी, क्योंकि कूद कूद के रिएक्टेंट प्रोडक्ट में कन्वर्ट हो जाएंगे। क्योंकि रूट देखो बहुत कम यहां पर जंप लगाना पड़ रहा है, इतना जंप लगाना पड़ रहा है, जबकि पहली पिक्चर में आपको जंप ज्यादा लगाना पड़ रहा था रिएक्टेंट को, क्योंकि यहां पर एनर्जी ज्यादा चाहिए। तो जब कैटालिस्ट नहीं होगा तो ये एनर्जी बैरियर क्या होगा, बहुत ज्यादा होगा, लेकिन जैसे कैटालिस्ट आ जाएगा ये एनर्जी बैरियर आपका छोटा हो जाएगा। ये क्लियर हुआ।
अगर कोई कमेंट करे तो उसको बोल देना कि जो पॉजिटिव कैटालिस्ट होते हैं, देखो ध्यान रखना, अभी आगे चल के जब आप chemical kinetics, chemical kinetics, chemical kinetics तो आपने फर्स्ट टाइम पढ़ी है, लेकिन फिर भी आपको हम बताना चाहेंगे कि ये जो एनर्जी बैरियर का छोटा बड़ा होना ये डिपेंड कर रहा है कि आप कैटालिस्ट कैसा यूज कर रहे हैं। अगर पॉजिटिव कैटालिस्ट यूज करोगे तो ये एनर्जी बैरियर छोटा हो जाएगा, अगर यहीं पर निगेटिव कैटालिस्ट यूज करोगे तो यही एनर्जी बैरियर बढ़ जाएगा। ये ध्यान रखना, यही एनर्जी बैरियर बढ़ जाएगा। तो अभी हम केवल बात कर रहे हैं केवल केवल इन जनरल कि अगर, और जनरल में आपको बताना चाहेंगे कि मान लो पॉजिटिव कैटालिस्ट है, क्लियर। तो ध्यान रखना पॉजिटिव कैटालिस्ट क्या करेगा, इस बैरियर को छोटा कर देगा और कम एनर्जी में ही आपका रिएक्टेंट जो है प्रोडक्ट में कन्वर्ट हो जाएगा। तो उम्मीद है कि ये चीज बहुत अच्छे समझ में आई होगी। तो रिएक्टेंट क्या करता है, कैटालिस्ट के साथ मिल जाएगा, जिससे क्या हो जाएगा, एनर्जी बैरियर छोटा हो जाएगा, और एनर्जी बैरियर छोटा होने से बहुत जल्दी आपका इंटरमीडिएट मिलेगा और इंटरमीडिएट बहुत इजीली डिकम्पोज होकर आपका क्या देगा, प्रोडक्ट देगा। क्लियर। आगे बढ़ते हैं, अगला देखिए केस, यहां पर दोबारा रिएक्शन के फॉर्म में समझा दिया गया, ये रिएक्टेंट है, ये कैटालिस्ट है। तो कैटालिस्ट क्या करेगा, इन रिएक्टेंट का जो एनर्जी बैरियर है बेटा उसको क्या कर देगा, छोटा कर देगा, जिससे क्या होगा, एक अनस्टेबल इंटरमीडिएट फॉर्म बनेगी। ये जो अनस्टेबल इंटरमीडिएट फॉर्म बनती है बेटा, ये बहुत कम एनर्जी पे मिल जाता है। यहाँ पर बेटा जो एक्टिवेशन एनर्जी होती है वो कम होती है। आप लोगों के समझ में आ रहा होगा कि कैटालिस्ट आने से ये जो एनर्जी बैरियर है छोटा हो जाता है, अर्थात जो इंटरमीडिएट बनता है बेटा ये कैसा होता है, अनस्टेबल तो होता है लेकिन बहुत जल्दी मिल जाता है, फिर ये डिकम्पोज हो जाएगा, प्रोडक्ट दे देगा और कैटालिस्ट अलग हो जाएगा। क्योंकि कैटालिस्ट की तो एक खूबी है कि रिएक्शन को कंप्लीट कर देगा, बाद में कहेगा भैया हम जा रहे हैं, हम जा रहे हैं। भाई जितने भी हमारे जो हेल्प करने वाले होते हैं वो हमारी हेल्प करते हैं, फिर बाद में वो हट जाते हैं। तो कैटालिस्ट भी क्या करता है, रिएक्शन की हेल्प करने आ जाता है, बाद में अलग हो जाता है, कहता है अब हम कहीं दूसरी जगह काम करेंगे जाके। यहाँ तक क्लियर हुआ ना? इसको समझ लेते हैं। यहाँ पर दो लिखा कि एग्जाम में तो थ्योरी लिखनी होगी, करा यहाँ रिएक्टेंट कैटालिस्ट के साथ कंबाइन होकर एक लो एनर्जी का अनस्टेबल इंटरमीडिएट कंपाउंड बनाते हैं। देखिए बार बार वही बात घूम रही है कि जैसे रिएक्टेंट कैटालिस्ट के कांटेक्ट में आएंगे तो इंटरमीडिएट तो बनेगा ना, लेकिन वो इंटरमीडिएट कैसा होगा, लो एनर्जी का होगा। लो एनर्जी का जानते हो बेटा, एक्टिवेशन एनर्जी कम है यहाँ पे। लो एनर्जी का अर्थ है, यहाँ लो एनर्जी का इंटरमीडिएट का अर्थ क्या बेटा है कि इसका एक्टिवेशन एनर्जी कम है, यानी कम एनर्जी देके ही इंटरमीडिएट कंपाउंड बन गया और जो बहुत तेजी से डिकम्पोज हो गया और प्रोडक्ट बन गया। कहानी क्लियर हो गई ना? तो कह रहा है लो एनर्जी का अनस्टेबल इंटरमीडिएट कंपाउंड बनता है जो डिकम्पोज होकर फाइनल प्रोडक्ट देता है और लास्ट में कैटालिस्ट रिकवर या रिप्रोड्यूस हो जाता है। इस प्रोसेस में रिएक्शन की रेट बढ़ जाती है। तो ध्यान रखना कैटालिस्ट क्या करेगा, एनर्जी बैरियर को कम कर देगा, अर्थात कम एक्टिवेशन एनर्जी देनी पड़ेगी, कम एनर्जी देनी पड़ेगी, जिससे क्या होगा, इंटरमीडिएट बनेगा और वही इंटरमीडिएट टूटकर आपका क्या दे देगा, प्रोडक्ट दे देगा। इतना क्लियर हो गया।
दूसरा रीजन यहां पर है, एक तो हमारा हो गया एक्टिवेशन एनर्जी के फॉर्म में, दूसरा है लार्ज सरफेस एरिया। ये बहुत इंपॉर्टेंट है लार्ज सरफेस एरिया, इसको समझ लेते हैं क्या है। लार्ज सरफेस एरिया का अर्थ है कि कुछ ऐसे केसेस होते हैं जिन जिन केसेस में finely divided metals more surface area provide करते हैं, जिनके द्वारा रिएक्टेंट मॉलिक्यूल उनकी सरफेस पर एड्जॉर्ब हो जाते हैं, अर्थात एक्टिव हो जाते हैं। इस प्रकार वे इजीली रिएक्शन कर लेते हैं और रिएक्शन की रेट को इंक्रीज कर देते हैं। बेटा इसको जरा समझते हैं क्या कहना चाह रहा। ये कहना चाह रहा है कि कुछ केस में फाइनली डिवाइडेड मेटल्स पता चला, जैसे मान लो निकिल को हम ले लेते हैं, ये निकिल हमारा क्या है, ट्रांजिशन मेटल है, ट्रांजिशन एलिमेंट है, जो काय का काम कर रहा है बेटा यहाँ पर एज ए कैटालिस्ट, क्योंकि डी ब्लॉक का एलिमेंट कैटालिस्ट का तरह यूज होगा। अब हम क्या कर रहे हैं बेटा, इसको छोटे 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 टुकड़ों में तोड़ देते हैं, छोटे छोटे पीसों में तोड़ देते हैं, अर्थात इसको पाउडर की फॉर्म में कर लेते हैं। अगर हम छोटे छोटे टुकड़ों में, लेकिन फाइनली डिवाइडेड मेटल यानी बहुत छोटे छोटे टुकड़ों में इसको हम डिवाइड कर देंगे तो होगा क्या बेटा, इससे इसका सरफेस एरिया क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। अगर इसका सरफेस एरिया बढ़ जाएगा तो सरफेस एरिया बढ़ने से क्या हो जाएगा कि जो भी रिएक्टेंट आएंगे वो रिएक्टेंट इसकी सरफेस पर बेटा क्या हो जाएंगे, एड्जॉर्ब हो जाएंगे। एड्जॉर्ब होने का अर्थ एक्टिव हो जाएंगे और क्या करेंगे बेटा, इजीली रिएक्शन कर लेंगे और रिएक्शन की रेट बढ़ जाती है। इसको एक दूसरे तरीके से समझते हैं, इसको ऐसे समझते हैं कि जैसे मान लो हमारे पास A2 plus B two, ये हमारे पास रिएक्टेंट है, बात को समझिए, और हमारे पास कोई कैटालिस्ट है, क्लियर, और हमें इससे क्या बनाना है, प्रोडक्ट बनाना है, क्लियर। तो होगा क्या, ये जो कैटालिस्ट है बेटा ये क्या करेगा, ये सरफेस एरिया प्रोवाइड करेगा। जैसे मैंने ये सरफेस बनाया, ये कैटालिस्ट की सरफेस है, बहुत ध्यान समझिएगा, ये कैटालिस्ट की सरफेस है, क्लियर। अब ये रिएक्टेंट क्या करेंगे बेटा, ये रिएक्टेंट आएंगे और इस कैटालिस्ट की सरफेस पर आके ये ए और ए, क्लियर, बी और बी, ऐसे ही ए ए बी बी, इस तरीके से आके क्या हो जाएंगे बेटा, ये ये रिएक्ट, ये क्या है बेटा, ये कैटालिस्ट की सरफेस है, बात को समझिए, ये कैटालिस्ट की सरफेस है और ये रिएक्टेंट है, ये क्या रिएक्टेंट, ये आके बेटा क्या हो गए, एडजॉर्ब हो गए। एडजॉर्ब का अर्थ है अधिशोषित हो गए। अब होगा क्या कि यहां पर ए ए के बीच में जो अट्रैक्शन लग रहा था, लेकिन जैसे ही ये कैटालिस्ट की सरफेस पर आएंगे, अब सीन यहां पर क्या होने वाला है बेटा, इसको समझते हैं। अब होगा क्या कि ए ए के बीच में जो अट्रैक्शन लग रहा है, अब ये अट्रैक्शन बेटा यहां हो जाएगा वीक।
अब ये करेगा अपने पड़ोसी से अट्रैक्ट, ये अपने पड़ोसी से अट्रैक्शन महसूस करेगा। अब यहाँ ए ए के बीच में जो अट्रैक्शन लग रहा था, जब ये बाहर थे, जब कैटालिस्ट के कांटेक्ट में नहीं आए, तो ए ए, ए टू, बी और बी, बी टू, आपस में खूब इनके बीच में प्यार मोहब्बत था, प्यार मोहब्बत थी, प्यार था। लेकिन जैसे ही कैटालिस्ट इनकी दुन-, दुनिया में आया और कैटालिस्ट ने एक सरफेस प्रोवाइड की, तब क्या होगा, ए ए के बीच में जो अट्रैक्शन है वो वीक हो जाएगा और ये किसके साथ बॉन्ड बना लेंगे, ये बॉन्ड बना लेंगे ए बी, ये बॉन्ड बना लेंगे ए बी, और इस तरीके से ये ए बी ए बी प्रोडक्ट बन जाएगा। फिर क्या होगा, ये कैटालिस्ट यहां से क्या हो जाएगा, अलग हो जाएगा। बहुत इंपॉर्टेंट है ये, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है कि जब ये रिएक्टेंट आते हैं, ये रिएक्टेंट कैटालिस्ट की सरफेस पर आते हैं, तो रिएक्टेंट के जो आपके मॉलिक्यूल हैं ए टू ए ए, इनके बीच में जो अट्रैक्शन है कमजोर पड़ जाता है और ए का अट्रैक्शन बी से लगता है, ये क्या बन जाता है, A B, clear, A B. और जैसे ही ए बी ए बी ये प्रोडक्ट बनता है, तुरंत यहां से कैटालिस्ट अलग हो जाता है। तो कैटालिस्ट का मेन काम है रिएक्टेंट को प्रोडक्ट में कन्वर्ट कराना। ए टू बी टू को आपस में रिएक्ट करा देंगे और ए बी ए बी प्रोडक्ट बना लेंगे। क्लियर, आगे बढ़ते हैं। तीसरा है वेरिएबल ऑक्सीडेशन स्टेट, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। वेरिएबल ऑक्सीडेशन स्टेट की वजह से जो डी ब्लॉक के एलिमेंट्स हैं ये एज ए कैटालिस्ट यूज किए जाते हैं। तो लिखा है कि वेरिएबल ऑक्सीडेशन स्टेट के कारण ये Catalytic Properties शो करते हैं। ये डी ब्लॉक के अंदर एबिलिटी है कि वो एक से ज्यादा ऑक्सीडेशन स्टेट शो करता है। उसके रीजन भी आपको जो पिछले लेक्चर आए हैं उसमें इनके रीजन भी समझाए गए हैं। क्लियर, वहां पर आप देख सकते हैं इनको। नीचे लिखा है, पहला हम दो केस लेंगे, करा in contact process of H two S O four manufacture vanadium pentoxide used as a catalyst. ध्यान रखना, एक जो कॉन्टैक्ट प्रोसेस होता है ये सल्फ्यूरिक अम्ल बनाने का एक विधि का नाम है कॉन्टैक्ट प्रोसेस। इस कॉन्टैक्ट प्रोसेस में सल्फ्यूरिक अम्ल बनता है। इस सल्फ्यूरिक अम्ल के निर्माण में वैनेडियम पेंटॉक्साइड जो एक कंपाउंड की फॉर्म में है बेटा, ये यहां पर एज ए कैटालिस्ट प्रयोग होता है। ये क्लियर हुआ। अब देखिए नीचे यहां पर आप एक रिएक्शन देख रहे हैं कि सल्फर डाइऑक्साइड का ऑक्सीडेशन हो रहा है और एक क्या बन रहा है, सल्फर ट्राइऑक्साइड। तो यहां पर सल्फर डाइऑक्साइड से सल्फर ट्राइऑक्साइड बन रहा है, किसकी प्रेजेंस में, वैनेडियम पेंटाऑक्साइड जो यहां पर एज ए कैटालिस्ट प्रयोग हो रहा है। इस रिएक्शन के मैकेनिज्म करना चाह रहे हैं, कैसे, क्योंकि हमें यहां पर समझाना है वेरिएबल ऑक्सीडेशन के टर्म में। आइए इसको देखते हैं क्या है। यहां पर हमने दो स्टेप में बात की है। जैसे वैनेडियम पेंटाऑक्साइड आप सभी लोग जानते हैं ये कैटालिस्ट है, क्लियर। यहां पर एक लाइन में समझा दिया गया है कि सल्फर डाइऑक्साइड का सल्फर ट्राइऑक्साइड में ऑक्सीडेशन हो जाता है। इसको समझना अगर यहां पे देखिए क्या है, यहां पर वैनेडियम पेंटाऑक्साइड जो कि प्लस फाइव ऑक्सीडेशन स्टेट में है, यहां पर वैनेडियम पेंटाऑक्साइड की ऑक्सीडेशन स्टेट कितनी, पांच है। जैसे सल्फर डाइऑक्साइड से रिएक्ट करता है तो ये क्या करता है, अपनी बैलेंसी को चेंज कर देता है, और यहां पर बैलेंसी को चेंज करने पर ये क्या बन जाता है, बी टू ओ फोर। यही तो एबिलिटी है डी ब्लॉक के अंदर, डी ब्लॉक के अंदर यही एबिलिटी है कि अपनी बैलेंसी चेंज कर देंगे, अपनी oxidation state, sorry oxidation state को चेंज कर देंगे, और चेंज करने के बाद क्या करेंगे, एक दूसरे टाइप का कंपाउंड बना लेंगे। ये तो इनके अंदर एक कह सकते हैं विशेषता है डी ब्लॉक के अंदर। तो यहाँ पर वैनेडियम पेंटाऑक्साइड जो कि प्लस फाइव ऑक्सीडेशन स्टेट में है, जैसे सल्फर डाइऑक्साइड से रिएक्ट करता है तो क्या बना लेता है, वैनेडियम टेट्रोक्साइड, जो किस फॉर्म में है, यहां पर वैनेडियम की जो ऑक्सीडेशन स्टेट है वो प्लस फोर है, कितनी बेटा, प्लस फोर है, और यहां पर बेटा कितनी है, प्लस फाइव है, और क्या बन जाता है साथ में, सल्फर ट्राईऑक्साइड। एक सिस्टम, ये आपकी रिएक्शन समझ में आ गई ना। यहाँ पर वैनेडियम पेंटाऑक्साइड, यहाँ पर वैनेडियम की ऑक्सीडेशन फाइव है, सल्फर डाइऑक्साइड से मिलकर क्या बना लेता है, वैनेडियम टेट्राऑक्साइड, जो यहाँ पर किस ऑक्सीडेशन स्टेट में एग्जिस्ट करता है, प्लस फोर में। यहां तक क्लियर हो गया। ये जो आपका है वो एज ए इंटरमीडिएट काम करता है। मैंने पहले भी बताया इंटरमीडिएट क्या करेंगे, डिकम्पोज होंगे। अब ये जो इंटरमीडिएट बना बेटा, ये डिकम्पोज होगा वाया एयर ऑक्सीजन के द्वारा, और यही किसमें कन्वर्ट हो जाएगा आपका, वैनेडियम पेंटाऑक्साइड, जो आपका बेटा क्या है, एक कैटालिस्ट है। क्या बेटा, यहां तो ये बन ही गया था सल्फर ट्राइऑक्साइड, और दोबारा ये रिकवर कैसे करेगा वैनेडियम टेट्राऑक्साइड, ये ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करेगा और क्या बना लेगा, वैनेडियम पेंटाऑक्साइड, जो क्या है बेटा, एज ए कैटालिस्ट। तो ओवरऑल यहां पे जो आप देख पा रहे हैं वो क्या देख रहे हैं कि वैनेडियम की वेरिएबल ऑक्सीडेशन स्टेट की वजह से क्या कर रहे हैं कि वैनेडियम किस तरीके से यहां पर ये पेंटाऑक्साइड की फॉर्म में और यहां पर ये टेट्राऑक्साइड की फॉर्म में, केवल किसकी वजह से, वेरिएबल ऑक्सीडेशन स्टेट की वजह से अपने आप को चेंज कर लेता है। दूसरा एग्जाम्पल है oxidation of iodide ion by persulfate ion in the presence of the Fe triple positive, clear, as a catalyst. यहां पर आप देख पा रहे हैं ये जो रिएक्शन लिखी है, इस रिएक्शन में, इस रिएक्शन में Fe triple positive एक कैटालिस्ट की तरह यूज हो रहा है, और ये जो रिएक्शन है वो आपकी ऑक्सीडेशन मेथड है। क्या है आपका ऑक्सीडेशन, तो कह रहा है in oxidation of iodide ion. यहां पर आयोडाइड आयन का क्या होगा, ऑक्सीडेशन होगा, किसके द्वारा, परसल्फेट आयन के द्वारा ऑक्सीडेशन होगा, किसकी प्रेजेंस में, या फिर ट्रिपल पॉजिटिव। आइए इस पूरी रिएक्शन को समझते हैं। तो यहाँ पर आयोडाइड आयन है, ये परसल्फेट आयन है, ये बनेगा आयोडीन और बनेगा सल्फेट आयन। क्लियर। यहाँ पर हम चेक करना चाह रहे हैं केवल वेरिएबल ऑक्सीडेशन स्टेट को, तो इसको हम स्टेप वाइज पढ़ेंगे। पहले स्टेप में क्या होगा कि यहाँ पर जो आयरन है, आप सभी लोग जानते हैं कि iron plus three oxidation state और प्लस टू ऑक्सीडेशन स्टेट में एग्जिस्ट करता है, अर्थात iron variable oxidation state show करता है। क्लियर। इस वेरिएबल ऑक्सीडेशन स्टेट की वजह से ये अलग अलग जगहों पर अलग अलग तरीके से दिखाई देगा। कैसे, अब देखिए पहले स्टेप में क्या हुआ। पहले स्टेप में जो आयरन प्लस थ्री स्टेट में है ना, ये क्या करेगा, आयोडाइड से रिएक्ट करेगा। जैसे ही आयोडाइड से रिएक्ट करेगा, यहां पर आयरन की ऑक्सीडेशन स्टेट प्लस थ्री है, जैसे इसके साथ ये रिएक्ट करेगा ये तुरंत अपनी बैलेंस ऑक्सीडेशन स्टेट को चेंज कर लेगा और यहां पर क्या बन जाएगी, इसकी ऑक्सीडेशन स्टेट प्लस टू बन जाएगी और साथ में यहां से क्या निकल आएगा, आयोडीन। यानी कुल मिला के F E triple plus I negative को किसमें कन्वर्ट कर देता है, आई टू में, अर्थात आयोडीन में कन्वर्ट कर देता है। कैसे, क्यों? क्योंकि यहां पर ये प्लस थ्री स्टेट में है और जैसे इसके साथ रिएक्ट करता है तुरंत ये अपनी ऑक्सीडेशन स्टेट को चेंज करता है और क्या बना लेता है, एफ ई डबल प्लस, जो यहां पर काम करेगा एज ए इंटरमीडिएट। ये क्लियर हुआ। अब क्या होगा, ये इंटरमीडिएट ये इंटरमीडिएट उठेगा और क्या करेगा, पर सल्फेट आयन से क्या करेगा, रिएक्ट करेगा। जैसे ही ये इसके साथ रिएक्ट करता है, यहां पर ये प्लस टू ऑक्सीडेशन स्टेट में होता है, जैसे ही इसके साथ रिएक्ट करता है ये तुरंत अपने आप को कन्वर्ट कर लेता है और क्या बना लेता है, एफ ई ट्रिपल प्लस बना लेता है और साथ में सल्फेट आयन यहां पर क्या हो जाता है, साथ में आपका सल्फेट आयन भी मिलता है plus two S O four double negative. कहानी समझ में आ रही ना। यहां पर एफ ई ट्रिपल प्लस क्या है बेटा, एज ए कैटालिस्ट। तो ध्यान रखना इस ओवरऑल रिएक्शन में आप बार बार देख रहे हैं कि लास्ट में कैटालिस्ट क्या हो जाएगा, रिकवर हो जाएगा। तो ओवरऑल इन रिएक्शन से आप क्या समझ समझे, इन रिएक्शन से आप ये समझे कि किस तरीके से जो डी ब्लॉक के एलिमेंट्स हैं ये वेरिएबल ऑक्सीडेशन स्टेट की वजह से क्या करते हैं, एज ए कैटालिस्ट प्रयोग किए जाते हैं। क्लियर। तो ओवरऑल उम्मीद है कि पूरा आपको ये लेक्चर समझ में आया होगा। क्लियर। तो इसको अच्छे से प्रैक्टिस करें, ये बहुत इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है, बोर्ड में पूछी जाती है। क्लियर। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो लेक्चर।